दोस्तों नमस्कार। दोस्तों 2024 में आप अपना 900 स्क्वायर फीट का छत का ढलाई का प्लान कर रहे हैं, कितना खर्चा आएगा आज इसी पर डिटेल में आपको मैं जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों छत का खर्चा जानने से पहले हम ये देख लेते हैं कि हमें अपने छत के लिए किस किस मटेरियल की आवश्यकता पड़ने वाली है। तो दोस्तों हमें छत के लिए जो आवश्यकता में आने वाला है मटेरियल वो है सैंड यानी कि बालू रेत, यानी कि बहुत सी जगह जो नदी का रिवर का जो रेत होता है वो यूज़ करते हैं, उसके विषय में बात करेंगे। एग्रीगेट यानी गिट्टी, सीमेंट, स्टील यानी कि सरिया, बाइंडिंग वायर यानी कि पतला तार आता है जो सरिया बांधने का, जिसको हम काला तार भी बोलते हैं वो, कवर ब्लॉक दोस्तों जो कि अपने छत के लिए बहुत ही अहम उपयोगी होता है। मतलब यूँ समझ लीजिए दोस्तों, ये जो आप लाखों रुपए का खर्च कर रहे हैं अपने छत के लिए, इसको बचाने का, इसको अपने छत को लंबी उम्र देने का जो कार्य करता है वह करता है कवर ब्लॉक। दूसरा दोस्तों, इसकी अगर कमी हमारे छत में रहती है तो भविष्य में इस प्रकार की समस्या हमें देखनी पड़ सकती है। ऐसी समस्या आपके ना बने इसलिए आप इसे ज़रूर लगाइएगा। कितना लगेगा, कितने रुपए का आता है, आगे इस पर बात करेंगे। डॉक्टर प्लास्टिक दोस्तों जो कि अपने छत के लिए बहुत ही अहम उपयोगी होता है। इससे इसका यूज़ करने से दोस्तों जो आपने देखा होगा कि कुछ समय के पश्चात छत में सीलन आने लगती है, तो उस प्रकार की समस्या से हमें बचाता है। दूसरा, जो हम अपना सरिया छत में लगाते हैं उस सरिये को भी जंग से कहीं न कहीं बचाता है। कितना लगेगा, कितने रुपए का आता है, उस पर भी हम आगे बात करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों बात करेंगे लाइट का, यानी फैन बॉक्स, कुछ डिब्बियाँ, पाइप वगैरह हम डालेंगे तो उसका कितना खर्चा आएगा अपने 900 स्क्वायर फीट छत में, उस पर भी हम बात करेंगे। और ये सब मटेरियल लगाने वाले हमारे ठेकेदार मिस्त्री भाई का क्या खर्चा आने वाला है वो भी देखेंगे, और उस खर्चे के अंतर्गत वो हमें क्या क्या कार्य करके देखे देंगे उस पर भी हम देखने वाले हैं। तो देख लेते हैं, सर्वप्रथम 2024 में 900 स्क्वायर फीट का छत काम कार्य करवा रहे हैं तो अपना सेंट कितना लगेगा और आज के रेट के हिसाब से प्रत्येक मटेरियल का क्या रेट चल रहा है उसके हिसाब से हम इसका कैलकुलेशन करने वाले हैं। तो देख लेते हैं दोस्तों सेंट यानी बालू रेत का। तो दोस्तों इसमें आपका जो सेंट यानी बालू रेत लगेगा वह लगेगा 300 क्यूबिक फीट। ट्रॉली की बात करें दोस्तों तो आप इसे तीन से साढ़े तीन ट्रॉली मान के चल सकते हैं। ये ट्रॉली की साइज़ पर निर्भर करता है दोस्तों। और आज का भाव चल रहा है दोस्तों साठ रुपये पर क्यूबिक फीट के हिसाब से। गुणा अगर हम करते हैं तो अट्ठारह हज़ार रुपये का हमारे सेंट यानी बालू रेत बनता है। एग्रीगेट यानी गिट्टी की बात करें दोस्तों तो भी आपको सेम क्वांटिटी इसकी रहने वाली है, यानी कि 300 क्यूबिक फीट ही। और ट्रॉली की अगर बात करें तो तीन से साढ़े तीन ट्रॉली। और इसका रेट है दोस्तों इससे दस रुपये कम चल रहा है, यानी कि पचास का चल रहा है। गुणा अगर हम करते हैं पंद्रह हज़ार रुपये का हमारे एग्रीगेट यानी गिट्टी बनता है। सीमेंट की बात करें दोस्तों, सीमेंट इसमें अपना लगेगा पचहत्तर बैग सीमेंट लग जाएगा। और भाव की अगर बात करें जो कि अभी चल रहा है अल्ट्राटेक और जेके सुपर का, वह चल रहा है तीन सौ साठ रुपये पर बैग के हिसाब से। यदि दोस्तों आप अदर कंपनी का सीमेंट खरीदते हैं तो आपको दस बीस रुपये कम या फिर ज़्यादा देने पड़ सकते हैं। और तीन सौ साठ के हिसाब से इसका मल्टीप्लाई करते हैं, यानी कि गुणा अगर हम करते हैं दोस्तों तो सत्ताईस हज़ार रुपये का आपके सीमेंट का खर्चा आने वाला है।
दोस्तों ये जो मैं आपको मटेरियल बता रहा हूँ, जैसे कि सैंड, एग्रीगेट, सीमेंट का जो खर्च मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो अपना छत का जो थिकनेस है यानी छत की जो मोटाई होती है ना दोस्तों, पाँच इंच के हिसाब से मैं बता रहा हूँ। यदि आपका छत जो पाँच इंच का भी आप भराई करते हैं तो भी आपको ये जो है क्वांटिटी में आपको बता रहा हूँ आपके कम ना रहेगी। स्टील यानी कि सरिये की बात करें दोस्तों तो लगभग इसमें आपको लगेगा सात क्विंटल यानी कि सात सौ के जी। और दोस्तों ये मैं आपको बता रहा हूँ फुली दस एम के हिसाब से। और दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि आप अपना छत का जाल दस एम एम बारह एम मिक्स से या फिर फुल ही बारह एम से बनवाना चाहते हैं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और भाव की अगर बात करें दोस्तों तो अभी चल रहा है जो सरिया है वो कामधेनु का आपने नाम तो सुना ही होगा, उसकी रेट की अगर बात करें तो साठ रुपये पर किलो के हिसाब से अभी चल रहा है। यदि आप मोयरा का सरिया खरीदते हैं दो रुपये तीन रुपये आपके ज़्यादा लग सकते हैं। यदि अदर कंपनी का आप सरिया खरीदते हैं तो पचपन अट्ठावन रुपये तक वो मिल जाता है। और साठ के हिसाब से मल्टीप्लाई कर देते हैं, जो कि दोस्तों हमारे बयालीस हज़ार रुपये का सरिया बनता है। आगे बात करेंगे दोस्तों हम बाइंडिंग वायर पतले तार का जो सरिया बांधने का आता है उसके विषय में दोस्तों, तो ये लगेगा आपने आठ किलोग्राम। चूँकि दोस्तों ये मैं बता रहा हूँ आपका सिर्फ छत का जो जाल बांधने का उसका, लेकिन होता क्या है बहुत सी जगह ठेकेदार मिस्त्री जो शटरिंग का कार्य करते हैं उसमें भी पतले तार का यूज़ करते हैं, तो वो एक्स्ट्रा आपके लगेगा, एक्स्ट्रा आप लेके चल सकते हैं। और दोस्तों ये नंबर से आता है तो आपकी जानकारी के लिए बता दूँ ये अट्ठारह नंबर लगता है। और भाव की अगर बात करें तो इस भाव से टाइट रहता है। अभी चल रहा है सौ रुपये पर किलो के हिसाब से, गुणा अगर हम करते हैं तो आठ सौ रुपये का ही बनता है। कवर ब्लॉक की बात करें दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग बता दिया है, कवर ब्लॉक की अगर कमी रहती है तो हमारे छत में इस प्रकार की समस्या आपके भविष्य में आ सकती है। ना आए दोस्तों तो इसके लिए आप इसे कवर ब्लॉक जरूर से जरूर लगाएगा। दोस्तों ये लगेगा आपके दो सौ नग आता है, मात्र दो रुपये का बनता है, केवल चार सौ रुपये का। लेकिन दोस्तों है काम इसके बहुत ही ज़बरदस्त है। दूसरा जो समझ लीजिए आप ये लाखों रुपए का जो खर्च अपने छत में कर रहे हैं, इस छत को लंबी उम्र देने का कार्य, इस छत को मजबूत बनाए रखने का कार्य जो कर रहा है वो कर रहा है कवर ब्लॉक। इसे आप जरूर से जरूर लगाएगा दोस्तों। इलेक्ट्रोप्लास्टिक की बात करेंगे दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। इलेक्ट्रोप्लास्टिक जब हम डालते हैं तो इससे हमें जो फ़ायदा मिलता है वो है जो कुछ समय के पश्चात आपने देखा होगा दोस्तों, छत में सीलन आने लगती है, तो इस प्रकार की समस्या से हमें बचाता है। दूसरा जो हम अपना सरिया छत में लगाते हैं ना दोस्तों, तो उस सरिये को भी जंग से कहीं ना कहीं बचाता है। लगेगा दोस्तों आपके इसमें लगभग दस लीटर लगेगा और मिलता है डेढ़ सौ रुपये पर लीटर के हिसाब से, गुणा कम करते हैं पंद्रह सौ रुपये का बनता है। लाइट की बात करें दोस्तों, जो कि हम फैन बॉक्स से कुछ डिब्बे वगैरह हम लगाएंगे तो इसका खर्चा हम तीन हज़ार रुपये मान के चल सकते हैं। ठीक है, नौ सौ स्क्वायर फीट में लगभग तीन हज़ार रुपये का सामान अपना आता है। और लेबर मिस्त्री ठेकेदार की बात करें दोस्तों तो इसमें हमारा जो जो खर्चा है वो दोस्तों वो स्क्वायर फीट के हिसाब से नापा जाता है, छत का जो मजदूरी का वो तो अभी चल रहा है दोस्तों सत्ताईस रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। चूँकि दोस्तों अपना छत बन रहा है नौ सौ स्क्वायर फीट का, गुणा अगर हम करते हैं दोस्तों तो चौबीस हज़ार तीन सौ रुपये का हमारे जो है मजदूरी खर्चा आ जाता है। इसके अंतर्गत दोस्तों शटरिंग लगाना, खोलना, मिक्सर मशीन, दाने ले जाने का, ट्रांसपोर्ट का, जाल बांधने का सभी खर्चा लगभग इसमें ऐड किया जाता है। तो इस हिसाब से चौबीस हज़ार तीन सौ रुपये का खर्च आ जाता है।
दोस्तों आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपके एरिया में ठेकेदार मिस्त्री का क्या रेट चल रहा है और आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, ठीक है, जिससे कि दोस्तों हमें ध्यान में रहे कि आपके क्षेत्र से वीडियो देख रहे हैं और आपके क्षेत्र में क्या रेट अभी ठेकेदार मिस्त्री का चल रहा है, जिससे कि दोस्तों बहुत से हमारे भाई होते हैं क्योंकि कमेंट पढ़ते हैं तो उन्हें भी कहीं ना कहीं आइडिया रहेगा, अनुभव रहेगा कि भारत इतने बड़े देश में किस क्षेत्र में क्या रेट चल रहा है। तो दोस्तों जैसे कि हमने देख लिया है कि 2024 में 900 स्क्वायर फीट छत के लिए हमारे इस प्रकार से मटेरियल लग रहा है और इस का जो है अभी ये रेट चल रहा है। आ, सभी खर्चा अगर हम जोड़ते हैं दोस्तों तो लगभग अपना जो खर्चा आने वाला है 900 स्क्वायर फीट छत के लिए वो आएगा एक लाख बत्तीस हज़ार रुपये का दोस्तों आपके इसमें खर्च आने वाला है। दोस्तों यदि आपको वीडियो में जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।